Hello, good evening sir, good evening Rajeev sir.
Good evening, good evening, good evening.
बहुत अच्छा लग रहा है आपको देखकर, और सही में आज हम लोगों के बच्चे जो हैं बहुत लकी हैं कि उनको आपसे रूबरू होने का मौका मिला और आपसे वो लोग जानेंगे।
Thank you. <laughs>
बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो उनको जानने की जरूरत है, तो वो आप आज आपसे जानेंगे। तो मैं, चूंकि हम लोग का ये सेशन जो है थोड़ा सा लिमिटेड है, और तो मैं बस बच्चों से आपको रूबरू करा देता हूँ, मैं तो आपसे बात करता ही रहता हूँ।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो अरे please.
Yes, sir. Hello and welcome to our first episode of Career Talk Season 2. Our today's guest is an award-winning screenwriter and director who got this year's Filmfare Best Debut Director for the film Vadh. Nowadays, he is also popular for his web series on sonyliv uh, named as Jehanabad. He is none other than Mr. Rajeev Barnwal, sir. Sir, we are heartily welcoming you in our show. तो सर, मेरा आपसे यह पहला सवाल है कि आपके इस फिल्मी career में शुरुआत कैसे हुआ, आने का इच्छा कैसे हुआ और अब तक आपका सफर कैसा रहा?
यार Areen, thank you, thank you for welcoming me and
Thank you sir.
मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि अपने स्कूल के मतलब बहुत सारे इंटरैक्टिव सेशंस होते रहते हैं हम लोगों के, बट uh, ये बड़ा अनएक्सपेक्टेड था कि स्कूल के साथ दोबारा जुड़ने का मौका मिलेगा और उनके बच्चों के साथ, जहाँ से मैंने भी पढ़ाई की है, पिट्समॉन्ट स्कूल से। और uh, जहाँ तक फिल्मी सफ़र की बात है तो मुझे बचपन से ही फिल्मों में जाने का मन था। तो बचपन से ही अ, तुम लोग जैसे गोमिया में हो तो वहाँ पास में एक जगह है कथारा, स्वांग कोलेरी, जो कोल बेल्ट का एरिया पड़ता है। तो मेरे पापा वहाँ काम करते थे, माइनिंग इंजीनियर थे, और और वहाँ हमारा क्लब होता करता था। तो बचपन में ही हम लोग प्ले व्ले किया करते थे, सरस्वती पूजा जैसे होता है ना, सरस्वती पूजा के सेलिब्रेशन वगैरह में। और अ, मेरा जो ननिहाल है वो है झुमरी तलैया, कोडरमा डिस्ट्रिक्ट। वहाँ मेरे मामा जी का एक थिएटर था। तो सबसे पहली बार मैंने अमिताभ बच्चन की एक फिल्म देखी थी वहाँ, कूली, थिएटर में। और क्योंकि मामा जी का था तो मुझे एक्सेस था बॉक्स ऑफिस में जाने का, मतलब वो प्रोजेक्टर रूम में जाने का। तो जो प्रोजेक्शनिस्ट है ना, वो उनसे मैंने कुछ रील ली, और रील पे जब अमिताभ बच्चन के इमेजेस देखे प्रोजेक्टेड हुए, वो मुझे बड़ा फैसिनेटिंग लगा। उसके बाद बचपन से ही एक मन हो गया यार, मतलब हर सैटरडे हम लोग वो, पता नहीं तुम लोग तो देखे हुए नहीं होगे, वीएचएस आया करता था पहले, वीडियो कैसेट प्लेयर। तो उस वीसीआर लाके हम लोग उसमें फिल्म देखते थे। आजकल तो बड़ा इजी है ना, टॉरेंट से डाउनलोड कर लो और वैसे देख लो। उस समय ऐसा नहीं होता था, तो हम हायर करके लाते थे और सैटरडे को देखते थे।
उसके बाद मैं दिल्ली चला गया पिट्सवॉन स्कूल के बाद। ट्वेल्थ के बाद मैंने कॉलेज ज्वाइन किया, किरोड़ीमल कॉलेज, केमिस्ट्री में, क्योंकि छोटी से जगह से आप जाते हो ना तो बड़ा आपको वो भी रहता है कि उस कंफ्यूजन में आप रहते ही हो, क्योंकि ये आसान लाइन नहीं है मतलब, और बाकी सब लोग भी ये कन्वेंशनल लाइन नहीं है ना, तब तो बिल्कुल नहीं थी। अ, फिर वहाँ गया, केमिस्ट्री में ग्रेजुएशन किया मैंने, एक साल एमसीए की तैयारी भी की, बट बिट्स पिलानी का मेरा वो भी हो गया, बट बिट्स पिलानी का interview था मेरा, और एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर के साथ मुझे एक डॉक्यूमेंट्री में असिस्टेंट का काम मिल गया था डायरेक्टर के साथ। और मेरे पास एक ही रात थी डिसाइड करने के लिए कि मुझे क्या चुनना है, मैं पिलानी जाऊँ अपना interview देने के लिए या मैं बनारस जाऊँ शूट करने के लिए। और मैंने अपना शूटिंग वाला डिसीजन चुना और मैं बनारस चला गया। और तब जो बनारस गया हूँ, वहां से फिर दिल्ली में, दिल्ली से फिर बॉम्बे, और तब तक का सफ़र यार बहुत अच्छा रहा है, बहुत कुछ सीखने को मिला है। अ, और अब यहाँ हूँ तुम लोग के सामने बात कर रहा हूँ।
<laughs> ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग ये है। और ये रील जो है ना, ये आज के जो जनरेशन है वो वीडियो कैसेट वगैरह जानते नहीं है।
<laughs>
और हम लोग हम लोगों के समय में था कि हम लोग एक रात के लिए जो लाते थे ना, तो उसमें चार पांच वीडियो फिल्म एक साथ देख लेते थे कि कल को सुबह
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जब तक गर्म नहीं हो जाता था वो वीसीआर ना, या टेप चिपक नहीं जाती थी, तब तक देखते ही रहते थे।
तब तक देखते रहते थे हम लोग सर।
हाँ
चलिए, ये ये अच्छी अच्छी मेमोरी है हमारे साथ।
हाँ
अच्छा, ये भुरकुंडा से भी देखिए सर का रिलेशनशिप जो है ना भुरकुंडा से भी है और बहुत गहरे जुड़े हुए हैं।
हाँ।
तो भुरकुंडा से कौन?
एक्चुअली भुरकुंडा से मेरा जो जुड़ाव है वो ऐसा है कि अ, तब शायद हम लोग बहुत छोटे थे। मैं मतलब मेरी बड़ी बहन है, वो दिल्ली में रहती है, और एक छोटा भाई है, वो सॉफ्टवेयर में है और आईबीएम में काम करता है बैंगलोर में। तो मुझे लगता है उस समय दीदी और मैं रहूंगा, काफी छोटे होंगे। तो मेरे पहले पापा की जो पहली पोस्टिंग थी एज अ माइनिंग इंजीनियर, वो भुरकुंडा कोलेरी में थी। और उस समय वो लोग बताते हैं, मम्मी बताती है कि वहां पे हम लोग रहते थे और बाद में भी हम जाते रहे। बट मेरी बहुत मतलब समझ लो जो शुरुआत का बढ़ना शुरू हुआ है वो वहीं हुआ है। उसके बाद फिर हम लोग इधर बेरमो, कतारा, फुसरो, ये सब सब अब आ गए। भुरकुंडा मुझे बहुत याद नहीं है, और अब तो सब जगहें बदल गई होंगी उस टाइम से।
तो भुरकुंडा से <laughs> बहुत कुछ चेंजेस हो चुके हैं वहां पर।
बहुत कुछ है। अभी कह रहे थे पापा लोग आए हुए हैं तो कह रहे थे रजरप्पा इतना बदल गया है, क्योंकि मुझे रजरप्पा की यादें हैं, वो वहां बलि चढ़ता था और सारा कुछ वो होता था, तो अब कह रहे हैं कि वो कवर कर दिया गया है और सारा कुछ।
हाँ, वो कवर कर दिया, सड़कें बहुत अच्छी हो गई हैं, कम्युनिकेशन के बहुत अच्छी हो गई।
सड़कें बहुत अच्छी हो गई। हाँ सड़कें मुझे, क्योंकि मैं कई बार रांची उतरता हूँ तो मुझे वो आभास है, कई बाईपास बन गए हैं और आप बड़े आराम से निकल जाते हो।
ये एक अच्छी बात है।
वो हाँ।
हाँ, कौन क्वेश्चन पूछ रहे थे? Second question.
Good evening, sir.
Good evening Lakshmi.
I'm Lakshmi from class 11th and I ask for your question. I want to purpose film career, but uh, through of failure stop me. How can I overcome from it?
लक्ष्मी देखो, failure is everywhere, you know the fear of failure, वो कहते हैं ना डर के आगे जीत है, डर निकाल दोगे तो जीत होगी। सो ऑब्वियसली ये career, ये मैं किसी को भी कहता हूँ जब भी मेरे जूनियर राइटर, और तुम बिलीव नहीं करोगे काफी सारे मेरे जूनियर राइटर, अभी मेरे साथ एक राइटर लिख रहा है, सरफराज नाम है उसका, यूपी का है, इलाहाबाद का, वो कंप्यूटर इंजीनियर है। उसने कंप्यूटर इंजीनियरिंग की, बट उसका दिल जो है वो फिल्म मेकिंग में था, पैशनेट था फिल्मों को लेके। उसने इंजीनियरिंग करते करते, आजकल क्या है ना, स्क्रिप्ट मिल जाती है, आप अगर इंग्लिश फिल्में देखते हैं या हिंदी फिल्में देखते हैं तो कईयों की स्क्रीन प्ले, जैसे मैंने कोई स्क्रीन प्ले लिखा और वो पॉपुलर हो गई फिल्म, तो उसका स्क्रीन प्ले आपको अवेलेबल हो जाता है नॉर्मली। वो डाउनलोड करके पढ़ता गया और उसने अपने आप को प्रिपेयर किया, और आज की डेट में वो कई सारे webseries में वो चीफ एडी है, मेरे लिए भी एक फिल्म लिख रहा है, मैं उसके साथ लिख रहा हूँ। तो आ, मैं ये कहूँगा, अगर आप फिल्म्स को लेके, इस मीडियम को लेके बहुत पैशनेट हो, मतलब बिल्कुल नींद नहीं आती और पागलपन है, तभी इस फील्ड को आप ट्राई करना, ये बहुत जरूरी है। या फॉर दैट मैटर किसी भी फील्ड को, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे डॉक्टर ही बनना है, तो आपको बिल्कुल हद तक जुनूनी होना पड़ेगा डॉक्टर बनने के लिए, और आपको कोशिश करनी पड़ेगी कि डॉक्टर तो सब बनते हैं, मैं बेस्ट बनूं, मैं जो भी करूंगी, अगर मैं जो भी डिपार्टमेंट लूंगी उसमें मैं बेस्ट बनूंगी, मैं सबसे बेहतरीन परफॉर्म करूंगी। तो अगर आप सच में जुनूनी हो, उठते जागते सोते आपके दिमाग में कहता है ना वो पागलपन होता है कि नहीं फिल्म फिल्म फिल्म, मुझे ये अच्छा लगता है, मुझे वो लगता है, तो तब फिल्म में आना। और यहाँ स्ट्रगल है, बहुत है, बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत मेहनत करते हैं सब लोग। और क्या है आप लोग या जो भी है ना, नॉर्मली क्या होता है, मीडिया सिर्फ ग्लैमर कवर करती है हमारा, बट उसके पीछे का जो हार्ड वर्क है, जैसे jehanabad अगर आप लोगों ने, उसके पीछे हमने कम से कम सौ दिन की शूटिंग की थी, सौ दिन और नौ सिटीज में, सिटी गांव, कभी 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 रात रात भर हम शूट कर रहे होते, और दो सौ लोगों की यूनिट थी मेरी, दो सौ लोग काम कर रहे थे उसको बनाने के लिए। उसके पहले साल भर हम उसके लिए प्रिपेयर कर रहे थे। तो डर जैसी कोई चीज रहेगी नहीं अगर तुम्हारे अंदर वो पागलपन है फिल्म बनाने का, तो फिर डर नहीं लगेगा तुम्हें। फिर जो भी लगेगा ना अच्छा, मुझे हमेशा अपना स्ट्रगल ना अच्छा लगा, मुझे मजेदार लगा, मुझे लगता था कि और कराओ, मैं देखूंगा, मैं इससे आगे निकलूंगा, मैं करूंगा कुछ ना कुछ। तो वो लगन होगी ना, तो नॉट ओनली फिल्म मेकिंग, आप लोग जिस भी चीज में जाना चाहें, वो पैशन, वो एफर्ट, वो वो एक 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 मैडनेस बहुत जरूरी है, चाहे वो कन्वेंशनल फील्ड हो, चाहे फिल्म मेकिंग हो, चाहे कुछ भी।
और प्रिपेयर होके आए, मुझे लगता है, क्योंकि हम लोगों के टाइम में ना, अभी जैसे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है जब गणेश सर मिले के career काउंसलिंग, हमारे टाइम में कोई career काउंसलिंग नहीं होता था स्कूल में। मतलब कुछ टीचर्स थे जो हमें बताते क्या करना चाहते हो, क्या नहीं करना चाहते हो, और वो बहुत क्लियर बताते कि देखो ये करोगे तो ऐसा होगा, ये करोगे तो ऐसा होगा, क्योंकि वो खुद भी नहीं जा चुके थे, वो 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 भी एक एक्वायर्ड नॉलेज के तहत बताते थे, उन्होंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया हुआ था। और अब जो career काउंसलर्स हैं वो लोग आ रहे हैं, जैसे भी सर फिल्म में बनाते हैं, सबको पता है क्या होता है क्या नहीं होता। आप लोग ज्यादा इन्फॉर्म्ड हो आज के डेट में। मतलब आज के डेट में फॉर एग्जाम्पल मुझे ही, मैंने कुछ बनाया और मुझे ढूंढना बहुत आसान है इंटरनेट की दुनिया में कि अच्छा ये पिट्सबॉन्ड स्कूल का ही लड़का था, ये वहीं पढ़ा था, क्या पता उसी क्लास में होगा, उसी बेंच पे बैठता होगा, है ना, और आज ये फिल्म बना रहा है, यहाँ से निकल गया, you know, तो बहुत आसान है।
हाँ।
बट पहले तो हमें पता ही नहीं चलता। मान लो हमारे टाइम में कोई बना भी लिया होता तो हमें नहीं पता चलता जब तक कोई मैगजीन में नहीं पढ़ते, और शायद सालों बाद पता चलता। अब ढूंढना कितना आसान हो गया। तो मुझे लगता है कि जब तक फिल्म बनानी है तो उस फिल्म के लिए आपका पागलपन होना बहुत जरूरी है, या फॉर दैट मैटर किसी भी career के लिए। और अगर वो मैडनेस है आपके पीछे, पर्पस है और वो गोल दिखता है, तो मुझे नहीं लगता डर लगेगा। अब फिर आओगे तो कर ही जाओगे। अपॉर्चुनिटी सबके लिए है यहाँ पे, बट uh, मेहनत करनी पड़ती है यहाँ पे, मतलब कोई शॉर्टकट नहीं है इस लाइन में यहाँ पे। तो ये एक चीज है आई थिंक।
मुझे याद है सर, राजीव सर,
जी जी।
मैं एक फिल्म बना रहा था कोल पैडलर, और ये फिल्म थी जो हमारे एरिया में जो साइकिल पर जो कोयला लेके जाते हैं ना, ये लाइफ पर, तो ये फिल्म बना रहे थे मैं।
ओके। हाँ हाँ, वो मुझे बड़ा इंट्रीग करता है वो, मैंने भी बचपन से काफी।
और मैं, मुझे याद है कि कठारा के पास एक झिरकी जगह है उधर, जो ओपन माइंस है,
झिरकी मालूम है, हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल।
तो मैं वहीं पर शूट कर, हाँ तो मैं वहीं पर शूट करने के लिए गया था।
वही पापा के। हाँ
तो मैं शूट कर रहा था, क्योंकि वहां पर क्या होता है ना कि वो कोयला वो लोग बर्न करते हैं फिर बेचते हैं।
जी। हाँ हाँ बिल्कुल।
अचानक से शूट करते करते एक बंदा आया और कैमरा लेकर भाग गया। हम्म, हाथ से कैमरा लेकर भाग गया।
ओ। हाँ
अब मेरी हालत पूरी खराब कि भाई ये तो गया, अब कहाँ चला गया, कैसे ढूंढूं उसको।
हाँ
फिर मैंने लोकल लोगों से बात की, तब पता चला कि मतलब इतना, खास करके जब आप डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं ना हम लोग, तो बहुत ज्यादा, चूंकि ये रियल लाइफ है तो उसमें।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैंने काफी डॉक्यूमेंट्रीज की है बिकॉज मैंने नॉन फिक्शन से शुरू किया था दिल्ली में। तो मैं मतलब कुछ एनजीओज के साथ मैंने रेड लाइट एरियाज ये वो पे भी फिल्में की हैं। और मैं क्राइम पेट्रोल जो सबसे पहला सीजन आता था जब वो रियलिटी था तब मैं करता था। तो मैं ऐसी ऐसी जगह गया हूँ और ऐसा एक्सपीरियंस है। बट मुझे लगता है स्टोरी टेलिंग में ना वही एक्सपीरियंस आज मुझे काम आता है, जो मैं लोगों से मिला हूँ, अलग अलग तरह के लोगों से, अलग अलग जगह जहाँ गया हूँ मैं, अलग अलग प्रांतों का खाना खाया है।
यस।
मतलब आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं जयपुर से जोधपुर जा रहा था ड्राइव करते हुए, बीच में बहुत प्यास लगी, पानी खत्म हो गया, हम लोग वैन में थे, मैं और मेरे कैमरामैन और एक ड्राइवर था, गाड़ी में चला रहा था। एक गांव दिखा दूर में, हम गांव में चले गए। दोपहर बहुत गर्मी थी, अप्रैल या मई का महीना होगा, और जाके सीधा मैंने देखा वहां जो सबसे अच्छा घर दिख रहा था, मैंने वहां जाके पानी मांगा और हमें बहुत भूख लगी थी, खाना मांगा। और वो लोग इतने प्यार थे, अगले दस मिनट में पूरा गांव एक ही घर में हमारे पास था और इतने अच्छे से स्वागत करा। तो ये सब चीजें जो है ना, आपको तब जब आप जाते हो तो मिलते हो, नहीं तो क्या ना, हम फेसबुक इंस्टाग्राम पे बस ना यूट्यूब में देख देख के लिख देते हैं, अच्छा ये है, ऐसा है, ये खराब आदमी है, ये अच्छा आदमी है।
मिलते हैं। यस,
यार जाओ मिलो बात करो, तब तो समझ में आएगा वो खराब है या नहीं।
सब पता चला। यस यस यस। और
हम भीड़ चाल में रहते हैं, चार लोगों ने कह दिया ये खराब है तो हम भी कहेंगे कि ये खराब है।
लेकिन वो फिल्म मेरी बनी, वो सर वो फिल्म बनी पूरी, और उन लोगों ने सपोर्ट किया।
हाँ जी
थोड़ा सा उन्होंने एक रिक्वेस्ट की कि ये काम आपको नहीं करना है, बाकी आप बना लीजिए, तो वो बनी।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल रियलिटी।
और वो फिल्म बहुत अच्छी मैंने दिखाई गई फिल्म फेस्टिवल वगैरह में, तो अच्छा लगा।
क्या बात, क्या बात, बढ़िया।
चलिए, तो लक्ष्मी को समझ में आ गया ना कि पैशनेट जुनून चाहिए आपको अंदर से कि भाई बनना है तो बनना है, चाहे जो हो जाए।
हाँ,
चलिए।
चाहे जो हो जाए, बिल्कुल।
हम्म, Siddhant।
Good evening sir.
Good evening Siddhant.
Yes sir. Sir my question is sir, एक सफल डायरेक्टर बनने के लिए सर कौन कौन सी स्किल होनी चाहिए सर?
हाँ, सफल यार अभी मैं हुआ नहीं हूँ <laughs> तो बहुत जो सफल डायरेक्टर है वो लोग बताएंगे। बट हाँ, मैं ये बताता हूँ कि देखो, ऑब्जर्वेशन बहुत जरूरी है। डायरेक्शन क्या होता है मैं तुम्हें बताता हूँ। हमें लगता है ना डायरेक्शन, और मुझे भी लगता था एक टाइम पे, पता है जब मैं मैं हमेशा ना एक्टर बनना चाहता था। मैं बहुत थिएटर वेटर किया और ये किया, तब तक लिखता था मैं काफी कविताएं, कहानियां और ये, बट मुझे पता नहीं था कि कैमरे के पीछे की भी एक दुनिया है। जब वो दुनिया मैंने देखी, मेरी पहली फिल्म थी मंगल पांडे, जब उसमें मैंने देखा केतन मेहता को काम करते हो, तब मुझे समझ में आया ना कि डायरेक्टर जो है ना वो भगवान की तरह है, वही बना रहा है, वो ब्रह्मा है फिल्म का, वो ही सृजन करता है इस पूरी फिल्म का, वही इन पात्रों को नचाता है, कहलवाता है, कहता है, तभी वो डायरेक्टर। और डायरेक्टर का मतलब ये नहीं होता कि वो फ्रेम लगाए या एंगल बताए, ये सब डीओपी वो करते हैं। डायरेक्टर का सबसे बड़ा काम होता है कि जो चीज लिखी गई है उससे बेहतर विजुअली और कैसे कह सकता है, है ना। जो इमोशन, जैसे मैंने सीन में लिखा कि तुम और तुम्हारे देश दोस्त में, गहरे दोस्त में एक झगड़ा हो गया किसी छोटी बात पे, और उसने शायद तुम्हें थप्पड़ लगा दिया जो तुमने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था। अब तुम अकेले बैठे हो तो तुम कैसे रिएक्ट करो? ये काम है डायरेक्टर को तुम्हें बताना कि देखो अब तुम एज ए एक्टर करोगे कि सर मैं तो इतना रो जाऊंगा क्योंकि मुझे बचपन का याद आ गया, ऐसा मेरे साथ हुआ था तो मैं बहुत रोया था। बट डायरेक्टर फिर देखेगा कि ठीक है ये तो तुम्हारी बात हो गई, डायरेक्टर ये देखेगा कि उस कैरेक्टर की जर्नी उस स्क्रिप्ट में, उस दुनिया में जो लिखी गई है कैसी, ये किस तरह का कैरेक्टर है। ये ऐसा कैरेक्टर है जो बहुत मुश्किल से रोता है तो ये रोएगा नहीं, शायद बैठ के सिर्फ एक एक होता ना देखता रहेगा, उसके चेहरे पे दिखेगा कि उसको असर पड़ा है, वो हर्ट हुआ है, लेकिन शायद आंसू नहीं निकलेंगे। तो ये डायरेक्टर बेसिकली एक डायरेक्शन देता है। और हम लोग फिल्म क्या है ना, लीनियर नहीं शूट करते। फिल्म में जैसे देखते हो ना लास्ट में विलेन मर गया, हो सकता है वो जब मैं शूटिंग में जाऊँ तो सबसे पहले मार दूं उसको, <laughs> पहले दिन मैं वही शूट कर रहा हूँ, और जो पहला सीन होगा वो शायद लास्ट में शूट करूंगा क्योंकि शेड्यूल के हिसाब से शूट होता है। तो बाकी जो लोग हैं ना वो सिर्फ एक दिन का काम देख रहे होते हैं कि आज क्या होगा, बट डायरेक्टर को देखना होता है कि यार मैं आखिरी जो फिल्म में जाएगी वो अभी शूट कर रहा हूँ, इसका जो कंटिन्यूटी वो बाद में शूट करूंगा। ये ओवरऑल ऊपर से देखता रहता है। तो एक मुझे लगता है डायरेक्टर को ना बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स सिर्फ होना चाहिए, आ, बहुत ही ऑब्जर्वेशन वाला बंदा होना चाहिए, ऑब्जर्व करना बहुत आना चाहिए। आप जो स्क्रिप्ट लेते हो उसकी समझ होनी चाहिए, जिंदगी की समझ होनी चाहिए। आप आप जितना पढ़ोगे या आसपास देखोगे लाइफ को तो आप उतना मच्योर होते जाओगे। आज मैं जो सब्जेक्ट्स कर रहा हूँ, जैसे मैं कंपेयर करता हूँ अपनी राइटिंग या अपने किए हुए काम को जो मैंने छह साल पहले किया था, तो मुझे भी लगता है कि यार मैं कितना अमेच्योर था उस समय काम में, उससे बेहतर काम मैं अभी कर रहा हूँ, और अभी भी ये मेरा बेटर नहीं है, अभी भी बेहतर है। एक डायरेक्टर को हमेशा सीखते भी रहना चाहिए। जो काम आपको इंस्पायर करता है, जैसे कई बार होता है ना, कई फिल्में देख के आप बाहर निकलते हो और आप आपकी सोच में रहती है वो फिल्म, या कोई भी चीज आप देख के निकलते हो आपकी सोच में रह जाती है, आप बाद में भी दिमाग चलता रहता है कि यार ये कैसे हुआ होगा, है ना। तो मतलब अगर वो चीज छाप कोई छोड़ रहा है तो आप वो आ, कहीं ना कहीं आपको सीखने की जरूरत है कि मैं भी ऐसा करूं। तो मैं हमेशा सीखता रहता हूँ, जो भी अच्छी चीजें मुझे लगती हैं, अच्छी फिल्में लगती हैं, चाहे वो बाहर की हों चाहे इंडिया में बन रही हों, कई सारी फेस्टिवल की फिल्में, कई बार यंग डायरेक्टर्स यार आजकल बाईस तेईस साल के लड़के इतनी बढ़िया बढ़िया फिल्म बना रही है और हम देखते हैं तो आ, मुझे देख के लगता है क्या कमाल का है, ऐसा कुछ बनाना चाहिए, मतलब हम भी ऐसा बना पाए। तो अपने आप को ना मतलब हमेशा एवर लर्निंग प्रोसेस में रखना चाहिए आपको फिल्म मेकिंग के दौरान। और एक डायरेक्टर को बहुत हम्बल भी होना चाहिए मुझे लगता है।
सेट पे जब आप जाओगे और डेढ़ सौ लोग आसपास होंगे ना, बहुत केओस होता है। एक दिन में आपको एक एक चालीस पचास दिन का दिन जो दिया जाएगा उसके दिन आपको शूटिंग कंप्लीट करनी होती है, बहुत सारा पैसा इन्वॉल्व होता है। तो बहुत ही आपको ना एक काम और पेशेंट बंदा होना चाहिए। तो एक एक जो इंटरनल फैक्टर डायरेक्टर के लिए मैं कहूंगा कि आप जितने इम्पल्सिव होंगे वो आपके काम में भी दिखेगा, जितने आप पेशेंट होंगे आप उतनी जल्दी चीजों का सोल्यूशन ऑन द सेट आप निकाल पाएंगे। तो यही सब चीजें हैं यार इसमें। लोग मुझे हमेशा पूछते हैं कि यार डायरेक्टर को तो बहुत क्रिएटिव होना चाहिए। क्रिएटिव सब लोग होते हैं, हर एक आदमी क्रिएटिव होता है, ये भगवान का ऐसा बनाया हुआ है। फर्क क्या है मुझ में और जो लोग सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं या जो फिर साइंटिस्ट बने हैं, कि मैंने अपनी क्रिएटिविटी को अपना प्रोफेशन बनाया। जिस चीज में था, जो मैं क्रिएट करना चाहता था या क्रिएट कर सकता था, उसी को मैंने एज अ प्रोफेशन चुना। नहीं तो तुम देखोगे एक से एक इंजीनियर है वो क्या एपीजे कलाम के बारे में पढ़े होगे, क्या वीणा बजाते थे वो, क्या पेंटिंग करते थे वो, उनके बारे में कभी पढ़ोगे तो मतलब कभी उनका मूड होता है कि मुझे फिल्म बनानी है तो बेहतरीन फिल्म भी बनाते हैं। तो क्रिएटिव सब लोग होते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। ठीक है,
चलिए, तो कहने का मतलब यह हो गया कि हर आदमी की अपनी एक स्टोरी है और हर आदमी एक बहुत अच्छा स्टोरी टेलर है। जरूरत है उसको कहने का अपना एक अलग अलग सबका अंदाज होता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ मतलब मैं ये कहूंगा कि आप अच्छे नैरेटर नहीं हो सकते हैं शायद सब लोग, बट अच्छा नैरेटर बनना ये पैदाइश नहीं है, ये एक स्किल है जो इस पे आप काम कर सकते हो।
बिल्कुल। हाँ
नैरेशन एक स्किल है, जैसे स्कूल में आप लोग करते हो ना, एलोक्यूशन कंपटीशन होता है, आप जाके स्पीच देते हो, आप एक्स्ट्रा करिकुलर स्कूल से क्यों सिखाया जाता है, ये एक स्किल है जिसको डेवलप किया जाता है, टीचर्स मिलकर डेवलप करते हैं, फिर वो देखते हैं, वहां से इंटरेस्ट आपको होता है और फिर आप उस चीज को और बढ़ाते हो अपना। तो नैरेशन एक स्किल है जो आप सीख सकते हो, और स्टोरी टेलिंग ऐसी ऐसी चीज है जो कोई भी, मतलब आप लोग दोस्तों के साथ भी बैठते हो तो कभी यार बीच में एक टीचर ने कह दिया कि आज क्लास नहीं ले रहे हैं, आज उनको एग्जाम के पेपर साइन करने हैं या कुछ और काम आ गया, तो आप लोग क्या करते हो, कहानियां ही तो सुनाना शुरू कर देते हो एक दूसरे को।
बिल्कुल ठीक
अरे शाम को वहां गए थे, साला वो मिला था, फिर ये हुआ, फिर वो हुआ, उसके साथ समोसा खाए, वो तो बड़ा फेंक रहा था। ये है क्या, कहानी ही है और क्या। तो उस समय समझ में नहीं आती, बट ये है कहानी, इसको लिख दोगे पेपर पे तो ये एक सीन बन जाता है तुम्हारा। यही है।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। अगला क्या था क्वेश्चन, कनक या Vidya?
Good evening sir.
Good evening Kanak Bindiya, क्या नाम है आपका?
Sir Kanak.
हाँ यार, हाँ।
कनक।
बताइए।
Yes sir. सर मैं पूछना चाहती हूँ कि जब आपको पता चला कि आपका पैशन है, आपको डायरेक्टिंग करना है, राइटिंग करना है, तो आपका पहला स्टेप क्या था कि मैं अब ये करूंगा तो मुझे मिलेगा? अभी जैसे आप बहुत इतना ज्यादा हम लोग ग्रेटफुल है कि आपसे बात करने के लिए मिला, हम बहुत ज्यादा थैंकफुल हैं सर लोग के कि हमको मौका दिए कि आपसे हम बात करें।
Thank
तो सर प्लीज ये मेरा रिक्वेस्ट है कि आप बताइए कि आपका पैशन जब आपको पता चला कि आपको करना है, डायरेक्टिंग करना है, स्क्रिप्ट राइटिंग करना है, तो आप पहला स्टेप क्या उठाएं कि अब मैं आगे बढ़ूंगा और ये सारे, क्योंकि उस समय ऐसा रहता होगा जैसा अभी भी हम लोग को रोका जाता है, यार उसमें तो नहीं है, स्कोप ही नहीं है, तुम क्या कहाँ जा रही है, मतलब कि अभी भी जब वो- सब कोई बोलता है कि नहीं गवर्नमेंट जॉब करो, सिक्योर है, लेकिन हम लोग को अपना पैशन फॉलो करना रहता है, तो फैमिली का भी प्रेशर रहता है, तो उससे आप कैसे निकले और आपका पहला स्टेप क्या था सर?
you. यार देखो, अ, जब मुझे बिल्कुल रियलाइज हो गया कि मुझे यही करना है ना, तो जब मैं दिल्ली पहुंचा और दिल्ली में एक एक्सपोजर हुआ मेरा किरोड़ीमल कॉलेज में, अ, वहाँ का थिएटर बहुत अच्छा है। किरोड़ीमल कॉलेज का थिएटर जो है वो हम लोगों का स्टूडेंट थिएटर था, प्लेयर्स नाम था उसका। तो मैं उससे जुड़ा और मैं प्लेस करने लगा, मैं एक्टिंग करने लगा। तो पहला स्टेप मेरा यही था ना, मैंने ढूंढना शुरू किया। मैंने एफटीआई के भी दो तीन बार फॉर्म भरे, बट एक दो बार हुआ नहीं, क्योंकि मैंने सोचा पढ़ाई करते हैं थोड़ा, फिल्म मेकिंग में जाना ही है। बट हमारे दौर पे ना एफटीआई जीरो ईयर बहुत हो जाता था, कई बार ना चार साल का कोर्स हो पाँच साल छह साल, पॉलिटिक्स बहुत था। तो मैं जिन लोगों के साथ मिलता जुलता था दिल्ली में, कोशिश करता था कि थिएटर के थ्रू उन लोगों से मिलूं जो एक्टर हैं, जो एफटीआई में पढ़ के आए हैं, जो सीनियर्स हैं काफी। तो वो लोग कहते थे मत जा, कोई फायदा नहीं है, सिर्फ वर्ल्ड सिनेमा दिखाया जाता है। और ये वो मुझे कुछ पता भी नहीं था वर्ल्ड सिनेमा के बारे में। तो मैंने सबसे पहले ये सोचा कि कैसे काम होगा, और उस समय हमारे पास इतना, उस समय नया नया इंटरनेट आया था। तो मैंने क्या किया ना, अपने एक रिज्यूमे बनाया, एक छोटा मोटा सा कुछ किया तो नहीं था कि मैं प्ले करता हूँ, ये करता हूँ और मैं असिस्ट करना चाहता हूँ। और ये मैंने किसी तरह ढूंढ ढांड के ना कई सारे ईमेल आईडी जो मिले, उसमें कितने सच्चे थे कितने झूठे थे मुझे नहीं पता, सबको मैंने भेज दिया कि मैं काम करना चाहता हूँ, मैं इस तरह फील्ड में आना चाहता हूँ। और एक अच्छा सा एक कवरिंग लेटर मैंने साथ में भेजा कि मैं बहुत पैशनेट हूँ और मैं करना चाहता हूँ। और उसमें से एक डायरेक्टर का जवाब आ गया जो साहित्य अकेडमी के लिए एक फिल्म बना रहे थे। उनका कोई असिस्टेंट, अब ये किस्मत थी मेरी कि उनका असिस्टेंट जो है वो भाग गया था, मतलब वो बिहार गया और वापस ही नहीं आया। और वो दूसरे दिन बनारस जा रहे थे शूट पे और उन्होंने मुझे इमीडिएटली बुला लिया। तो ये मेरी एक किस्मत थी, शायद ऊपर वाले का भी था कि तू जब इतना जाना चाह रहा है, वो कहते हैं ना शाहरुख खान कह गया ना, अगर तुम लोगों ने पता नहीं वो फिल्म देखी है कि नहीं, मैं हूं ना, कि अगर शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात उस चीज़ को मिलाने में लग जाती है। तो मैं गया बनारस, मैंने पहली बार कैमरा देखा, मैंने पहली बार कसेट देखी, मैंने पहली बार शूटिंग का प्रोसेस देखा, मैंने पहली बार मुझे पता चला कि कैमरा जो है ट्राइपॉड पे रखते हैं। अब तो सबको पता है, अब तो रिंग की लाइट भी ट्राइपॉड पे रहती है, ठीक है। हमारे टाइम में थोड़ी ऐसा होता था। हमारे टाइम में कैमरे का मतलब होता था वो हैंडी कैम, और ज्यादा से ज्यादा जो कैमरा मैंने देखा था वो शादियों में होता था, वो वीएचएस टाइप का टोटा, वही हमारे लिए होता था कि अच्छा ये कैमरा है। तो मैं मतलब वही कूद गया उस पर। अब मैं कहता हूँ क्योंकि उस समय ये सब बड़ी चीजें मुश्किल थी। मम्मी पापा को थोड़ा सा वो लगा, बट मेरी फैमिली थोड़ी सपोर्टिव थी। बट उनको लगा कि यार ये क्या कर रहे हो मतलब। तो मेरे पापा ने मुझे यही कहा था कि मैं तुम्हें जितने पैसे भेजता हूँ महीने में, अगर तुम साल के एंड तक उतना भी कमाना शुरू कर दो तो मुझे लगेगा कि हाँ चलो ठीक है तुम। और टच वुड साल के एंड तक मैं उसका 3 गुना कमाना शुरू कर दिया था। And then he was like कि चलो ठीक है। बट मुझे वो दिन याद है, मेरी मम्मी आई थी एक बार 15 दिन के लिए दिल्ली। मैं पहले दिन सिर्फ नई दिल्ली रेलवे स्टेशन उनको लेने गया था और आखिरी दिन छोड़ने गया था, और वो रो पड़ी थी क्योंकि मैं सुबह निकलता था 6 बजे काम करने और मैं रात में 4 बजे 5 बजे लौट, मैं सिर्फ 1 घंटा सोता था। और ये पूरे 15 दिन नहीं, कम से कम महीनों तक मैंने ऐसे काम किया है। तो मैं वही कह रहा हूँ कि जुनून बहुत ज़रूरी है। आज भी जब शूटिंग होती है तो मैं सबसे पहले सेट पे उठने वाला बंदा, मतलब अगर 8 बजे मैं डायरेक्टर हूँ, मतलब मैं थोड़ा आराम से भी जा सकता हूँ, बट जब शूटिंग चल रही होती है मुझे पता नहीं नींद नहीं आती। मुझे लगता है वहाँ चलो सेट पे कैमरा ऑन होना चाहिए, सीन बनना चाहिए, जो आपने 1 साल से मेहनत की है पेपर पर लिख के, अब वो आपको देखना है। उसके बाद मैं बॉम्बे आ गया, फिर बहुत स्ट्रगल रहा है। अब 17 साल हो गए मुझे स्ट्रगल करते। पहले कर लिया होता तो शायद ये interview पहले ही हो गई होती, क्यों गणेश जी? <laughs> तो काफी टाइम लग गया मुझे भी पहुंचने में यहाँ तक। बहुत सारा स्ट्रगल रहा है, बहुत उतार चढ़ाव देखे, फाइनेंशियली बहुत आपको सेटबैक्स लगते हैं। कई बार मेरे मन में भी आता था कि यार क्या मैं जबरदस्ती इस लाइन में आ गया हूँ। मैं भी बता रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ। कई बार आप होता है निराश होते हो। कई बार मेरे दिमाग में ये भी आता था क्या छोड़ दूं, कुछ और कर लूं, कोई बिजनेस कर लूं, मैं गलत तो मैं शायद, मतलब अपने ऊपर आपको सेल्फ डाउट होता है कई बार जब चीजें नहीं हो रही होती हैं कि क्या मतलब मैं जबरदस्ती तो नहीं आ गया, मैं बना नहीं था इसके लिए, बट मैंने अपने आप को झोंक दिया। और फिर मैं जाता था, मुझे याद है रात को यहाँ एक सी लिंक है, वीडियो में देखा होगा आप लोगों ने, या बॉम्बे जब आए होंगे तो बांद्रा से लिंक है, वहां से ना बम्बई शहर बहुत रात को अच्छा दिखता है। तो मैं वहां जाके खड़ा होता था और मैं बॉम्बे शहर को देखता था और मैं कहता था कि नहीं, यहीं करूंगा। क्योंकि मेरी ना बचपन से एक इच्छा रही है फिल्मों के प्रति कि अगर मैं जिंदगी भर कोई फिल्म ना भी बना पाऊँ, मैं मरने के पहले सिर्फ एक फिल्म बना पाऊँ जिसके लिए मैं याद रखा जाऊँ कि बस इस लड़के ने या इस आदमी ने बस एक फिल्म बनाई थी अपनी जिंदगी में, तो मैं चैन से मरूंगा। मैं ये सोच के मरूंगा मैंने जो सोचा था वो करके। और शायद वही पैशन मुझे ड्राइव करता गया, और फिर ये अवार्ड, अच्छा काम या आगे का जो हम काम कर रहे हैं, ये सब हो पा रहा है। तो और अब मुझे लगता है ना, अब अब माँ बाप थोड़े ज्यादा समझदार है, क्योंकि वो भी फेसबुक और इंस्टाग्राम पे आ गए हैं।
ओपन हो गए।
मेरे पापा मम्मी खुद फेसबुक पे रहते हैं हर वक्त, तो मुझे लगता है उनको भी एक्सपोजर है।
हाँ।
और तुम्हारे पापा जब रोकते हैं तो उनसे मेरी बात करा देना, मैं बताऊंगा उनको कि नहीं ये भी लाइन है और यहाँ पे बहुत अच्छा है।
<laughs> ये प्लस पॉइंट है, ये अच्छी बात है।
अगर आप सक्सेसफुल होते हो तो आप, आपको फेम भी मिलता है और आपको बहुत अच्छे पैसे भी मिलते हैं, जो शायद आप गवर्नमेंट जॉब में जिंदगी भर में ना कमा पाए, वो शायद यहाँ आप एक रात में कमा सकते हैं।
नहीं मिल सकता।
तो ये है, देखो कोई भी चीज़ है ना, एक शेयर मार्केट में बहुत ये कहते हैं हाई रिस्क हाई रिटर्न। तो जैसे जहां रिस्क हाई होगा ना, वहां पे अगर आपने परफॉर्म कर दिया तो रिटर्न भी बहुत हाई होगा। तो हर तरह से मतलब वो होगा और अच्छा लगता है। पता है, it is not about money. आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन के कहीं यूएस यूएस चले जाओगे तो बहुत पैसा कमा लोगे, but it is about the recognition. आपको एक संतुष्टि मिलती है कि आपने कुछ क्रिएट किया है, आपने कुछ बनाया है, आपने कुछ आ, मतलब यही संतुष्टि शायद जो ऐप बनाते हैं उनको भी मिलता होगा। तो एक बड़ा अच्छा वो रहता है। या आप कुछ मैसेज देना चाह रहे हो, हर तरह की फिल्म होती है, आप कोई सोशल मैसेज देना चाह रहे हो, जो तुम बात कह रही हो कल को क्या पता तुम ही फिल्म बनाओ और वो फिल्म देख के लड़कियां वो फिल्म दिखा के मम्मी पापा को बोले कि देखो इस लड़की ने क्या किया, इसकी स्टोरी देखो, तुम्हारी खुद की कहानी हो सकती है। यू नेवर नो क्या कहानी किसको प्रेरित करेगी, किसको इंस्पायर करेगी। जैसे मेरा नाम जो है वो ऑफिशियली राजीव कुमार है, जैसे हम लोग बिहार में रखते हैं, आज भी मेरे डॉक्यूमेंट्स में हर जगह राजीव कुमार है। जब मैं आया ऑन स्क्रीन नेम, मैंने अपना सरनेम लगाना शुरू किया, इसलिए नहीं कि मुझे सरनेम पब्लिसाइज करना है या पब्लिसिटी करनी, मुझे लगा यार मेरे खानदान से मैं पहला हूँ, मेरे पूरे समाज से मैं पहला हूँ। अगर कोई एक लड़का होगा मेरे उधर का जो मुझे जानता होगा या उसका सरनेम बर्नवाल होगा और वो सोच रहा होगा ऐसा, तो अपने माता पिता को कह सकता है कि देखिए ये भी तो है ना, ये बन गए ना। और अभी तुम बिलीव नहीं करोगे इतने लोग मुझे कनेक्ट कर रहे हैं, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई कुछ है, और सबका पहला यही होता है लिंक्डइन में, इंस्टाग्राम में कि वी आर सो प्राउड कि हमारी कम्युनिटी से कोई you know film making में आए।
गए, बिल्कुल।
और अब मुझे पता चला कितने असिस्टेंट और ये यहाँ पे हैं बर्नवाल जो अब मुझे ढूंढ ढूंढ के मिल रहे हैं। तो ये सब चीजें ना बेसिकली इंस्पायर करने के लिए, और कुछ नहीं। मतलब कहानी वो बनो जो इंस्पायर करे ना, आपकी जिंदगी की कहानी भी ऐसी होनी चाहिए कि दो लोगों को इंस्पायर कर, दो लोग को भी इंस्पायर कर दोगे बहुत है, बहुत कुछ कर लिया लाइफ में फिर।
बिल्कुल बिल्कुल, मैंने भी आपको ढूंढ करके ही निकाला कि, कि राजीव सर आखिर है कहाँ, क्योंकि मैंने आपको पहली बार देखा था फेसबुक पर, गोवा में आप लोगों का यूनियन चल रहा था।
बिल्कुल देखो। <laughs> हाँ हाँ, वो आदित्य, आप कुछ लोगों के साथ शायद कनेक्शन में होंगे ना, आदित्य काफी वो रहता है।
हाँ हाँ हाँ, यस सर।
हाँ, अरे वो सालों से, मतलब आप बिलीव नहीं कीजिएगा, पंद्रह बीस साल से वो रियूनियन प्लान हो रहा था और अब जाके कहीं हुआ, क्योंकि इस बार मैं अटक गया, आदित्य, हम कुछ उसमें से चार पांच लोग बहुत ही गहरे दोस्त हैं, तो मैं अटक गया इस बार, कोई आए ना आए, भले मैं अकेला जाऊंगा बट मैं जाऊंगा और टी शर्ट बनाऊंगा और ये करूंगा, तब सब आए।
तो वहां से मैंने,
मतलब कई लोग, और अब अब नेक्स्ट का प्लान कर रहे हैं लोग कि नहीं दोबारा करना है। और ये एक बार गो, गोमिया का भी प्लान बन रहा है, कितनी बार बन चुका है गोमिया का प्लान, लेकिन सब एक साथ, क्योंकि सब अपनी लाइफ में बिजी हैं, अवेलेबल नहीं, बट एक बार हम लोग सब गोमिया आएंगे, हम सारे।
चलिए फिर नहीं फिर भी एक एक प्लान बनना चाहिए सभी का, एक होना
नहीं नहीं बिल्कुल, हम लोग सारे ही आएंगे और सब अच्छी अच्छी जगहों पे हैं ये लोग, कोई किसी कंपनी का वीपी है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, सारे बड़े बड़े जगहों पे।
हमारे पास समय अभी कम है, कोई और क्वेश्चन पूछना चाहते हैं? विद्या है और वैभव, चलिए।
Good evening sir.
Good evening, good evening.
I am audible?
हाँ, यस यस, पूछिए।
Yes yes.
Sir मेरा क्वेश्चन है कि what inspire you to become a to to make to do to make a film and from where did you get the idea while making a film?
इसके बारे में तो सर ने,
Okay, what, हाँ, what inspired me is films only inspired me, because films अपने आप में मीडियम बहुत वो होता है ना, आप आप जैसे ही देखते हो तो आप बिल्कुल एक दूसरी दुनिया में चले जाते हो, और यही मकसद होता है फिल्म का कि आपको एक दूसरी दुनिया में ले जाए, उसके कैरेक्टर्स, उसका जो ज्योग्राफी है, उसके लोकेशंस, म्यूजिक, हर कुछ एक आपको दूसरी दुनिया में ले जाए। तो मुझे इंस्पिरेशन वही था कि कुछ क्रिएट किया जाए ऐसा जो मैं भी क्रिएट कर सकूं। और आइडियाज मुझे जिंदगी से ही आते हैं, अ, जितनी जिंदगी मैंने भी जी है, अ, कल को शायद अभी गणेश सर से मेरी जान पहचान हुई है, तो शायद मेरा एक कैरेक्टर हो जो छोटे छोटे स्कूल्स में जाके, और उसका मकसद ही ये है कि मैं सिर्फ ये ना बताऊं कि इंजीनियरिंग और डॉक्टरी ही करनी है, आपको ये बताऊं कि आपको अपने सपनों को फॉलो करना है तो आप ज्यादा सक्सेसफुल होंगे। तो शायद वो कैरेक्टर हो सकता है, वो मेरा हीरो हो सकता है। तो आइडियाज वहीं से आते हैं, आइडियाज आपको लाइफ से ही आते हैं, और या कुछ आपके साथ घटता है उससे आते हैं। वो अच्छा भी हो सकता है, वो बुरा भी हो सकता है। एक कोई भी आइडिया होता है और उसके बाद फिर आप उसको क्रिएटिवली एक कहानी में बदल देते हैं, और जैसे ही वो कहानी में बदलता है उसके बाद के स्टेप्स में आप उसको फिल्म मेकिंग कह लो, किताब लिख लो, नॉवल लिख लो, सिर्फ छोटी सी कहानी लिख लो, जिस फॉर्म में भी आप करना चाहते हो वो कर सकते हो।
ऐसा है।
चलिए, तो ये तो बहुत अच्छी बात सर ने कही, और चूंकि हमारे पास समय अब नहीं है, लेकिन एक चीज जो मैं कहना चाहूंगा यहाँ पर, वो ये कि हम सब जो हैं इस दुनिया में भगवान के बनाए हुए कैरेक्टर हैं, और हम सब अपना अपना एक कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं।
हाँ।
ये हम पर डिपेंड करता है कि हम अपने फिल्म को सुपरहिट करवा दें या फिर फ्लॉप करवा दें।
बिल्कुल। ये फ्लॉप करवा दें, बिल्कुल बिल्कुल सही बात।
तो अपने सपनों को जीना चाहिए, और हम सब अपना अपना रोल प्ले कर रहे हैं, चाहे वो स्क्रीन पर हो या फिर रियल लाइफ में हो, लेकिन अपने सपनों को किस प्रकार से आप जीते हैं और किस प्रकार से आपकी फिल्म जो है सुपरहिट होती है, और वही सुपरहिट फिल्म होती है ना जो सदियों तक याद रखी जाती है।
बिल्कुल
जो हमारी, जैसे अभी आप देखते हैं ना एपीजे अब्दुल कलाम सर जो हैं, उनका नाम हम लोग अभी भी लेते हैं, वो खुद ही एक फिल्म है, एक ऐसी मोटिवेशनल फिल्म है जो आज तक हम लोगों को इंस्पायर करती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है, तो वो एक कैरेक्टर है जिन्होंने जिया और उनकी फिल्म जो है वो सुपर डुपर हिट है, जो आने वाले अनंत समय तक लोगों को इंस्पायर करते रहेगी। तो राजीव सर, आपका भी जो था आज का interview, सो हैप्पी कि आपने जो बताया, और रियली पेरेंट्स को ये जा-
Thank you, thank you so much, thank you, आपने कनेक्ट किया मुझे बच्चों के साथ, तो थैंक यू।
एक और कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं लास्ट में? वैभव सर, आप भी कुछ पूछना चाहें पूछ सकते हैं, कोई और? चलिए, तो
सर मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ।
हाँ हाँ, पूछिए पूछिए पूछिए।
पूछो।
कहना क्या क्वेश्चन?
सर आपका गोल क्या रहा फिल्म इंडस्ट्री आने से पहले? जैसे कि किसी का गोल रहता है ना, कुछ बन जाते है उससे पहले कुछ और कि हमको ये वर्क करना है, तो आपका गोल क्या रहा फिल्म इंडस्ट्री में आने से पहले?
अच्छा, आने के पहले क्या था?
आने के पहले मेरा यही गोल था कि अ, जो मैंने तुम्हें कहा ना कि जिंदगी में अगर एक भी फिल्म बनाऊं मैं जिसको लोग बहुत सराहें और बहुत प्यार दें और उसकी वजह से मुझे जाना जाए, तो मेरा गोल कभी भी ना पैसा और ये वो ये सब नहीं था।
यस।
मुझे ये था कि अ, लोग मेरे काम से मुझे सराहें, जो सबका गोल होना चाहिए मुझे लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और उसका एग्जाम्पल है कि इस साल मुझे ये मिल गया और ये अवार्ड है।
<laughs> क्या बात, बहुत अच्छा। यस सर, रियली
और लेकिन अब इसको मिलने के बाद अब और ज्यादा ये हो गया है कि अब और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई कि आगे काम और आपको अच्छा करना पड़ेगा ताकि इसकी गरिमा बनी रहे और आप और तो, तो गोल्स ऐसे है ना, आपको टूटने जैसे ही पहला गोल अचीव हो गया, नेक्स्ट गोल नेक्स्ट क्या है वो देखो।
बनी रहे। बिल्कुल। समय की अगर बाध्यता न होती तो आज का ये सेशन कभी बंद होने की इच्छा ही न होती। तो आज के हमारे जो सेशन थे बस हम यहीं तक हैं। आज के सेशन के लिए मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा राजीव बर्नवाल सर को, जिन्होंने अपना कीमती समय हम हमारे लिए और हमारे बच्चों के लिए निकाला। और आज के सेशन के लिए मैं उन तमाम गेस्ट बच्चों के लिए भी, बच्चों को भी मैं अनेक अनेक शुभकामनाएं देना चाहता हूं, जिन्होंने आज के इस सेशन में पार्टिसिपेट करके career के नए रूप को जानने की इच्छा और जानने की कोशिश की है। और मैं, मुझे उम्मीद है कि इस सेशन से उनके बहुत सारे दुविधाएं जो हैं वो क्लियर हो गई होंगी। ये सेशन एक प्रकार से उन सभी बच्चों के लिए है जो career की तलाश कर रहे हैं, लेकिन जो हम लोग सीखते हैं, लर्निंग जो हमारी होती है संघर्षों के साथ में, जो हम लोग अनुभवों से सीखते हैं, वही रियल लर्निंग होती है जो हमें आगे की ओर प्रेरित करती है, जाने को प्रेरित करती है और सही मार्गदर्शन प्रदान करती है। तो इस Career Talk का ये पर्पस है कि हम उन तमाम हजारों लाखों बच्चों तक पहुंचें जिन तक career काउंसलिंग की सेवा पहुंच नहीं पाती है, उन्हें सही मार्गदर्शन प्रदान करें जो किताबों में नहीं है। तो ये जो अनुभव की जो शिक्षा है, ये अनुभव की जो लर्निंग है, वो इस Career Talk शो का एक आदर्श है जो हमें चाहते हैं कि हम बच्चों तक उन्हीं चीज़ों को बताएं जो अनुभवी, जो अपने संघर्षों से जिन्होंने जाना है, जिन्होंने समझा है, जिन्होंने उसको अर्न किया है, और उनके संघर्ष, उनकी कोशिशें आपके जीवन में भी एक अच्छा मार्गदर्शन प्रदान करें, आपको एक सही दिशा प्रदान करें, यही हमारी इच्छा रहती है। आज के सेशन के लिए राजीव बर्नवाल सर का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, जिन्होंने अपना कीमती समय निकाला, और बच्चों आप सभी का भी जिन्होंने जो आप सेशन में आए और आज के लिए, आज के पूरे सेशन को सफल बनाया आपने। हम उन तमाम बच्चों से भी आग्रह करेंगे कि अगर आप भी इस पार्टिस इस सेशन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो निसंदेह आप हमें लिखें और इस सेशन में पार्टिसिपेट करें। और ये सेशन उन सभी बच्चों के लिए है जो अपने career को खोज रहे हैं, career के लिए सही मार्गदर्शन की तलाश में हैं, उन सब के लिए एक career शो है। आप इसमें, ये आपका शो है, आपका अपना शो है, आप इसमें पार्टिसिपेट करें और इसको सफल बनाएं और उन तमाम उन लोगों तक पहुंचाएं जिन्हें इनकी खास जरूरत है। तो आज का ये वार्तालाप यहीं पर हम लोग रोकते हैं। अगले वार्तालाप में फिर हम लोग मिलेंगे, अगले सेशन में फिर मिलेंगे एक नई शख्सियत के साथ, एक नए अनुभवी विशेषज्ञ के साथ, जिनके संघर्षों को फिर से हम लोग समझेंगे, उनके career जर्नी को जानेंगे और उनसे सीखेंगे कि हम अपने career को किस प्रकार से आगे बढ़ा सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।